दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। आज वाली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं instagram से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों, अगर आप instagram यूजर हैं, जैसे आप अपने instagram एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, आपके सामने कुछ इस तरह का एरर आता है, could not refresh feed, और उसके बाद ये ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट हो जाता है कुछ इस तरह के पेज पर। यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलता है your account was compromised. तो गाइस, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप किस तरह से कर सकते हैं, कंप्लीट जानकारी आपके साथ शेयर करूँगा। अगर आपको भी फेस होती है इस तरह का ये एरर, इस तरह की ये प्रॉब्लम, तो आपको किन स्टेप्स को फॉलो करना है, यहाँ पर मैं आपको दो से तीन मेथड्स बताने वाला हूँ, जिनको अगर आप फॉलो करोगे तो हंड्रेड एंड वन परसेंट जो आपकी प्रॉब्लम है इनका सोल्यूशन होने वाला है। आपको हमारे इस वीडियो में एंड तक बने रहना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करके हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहे। इसके साथ ही गाइस इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। और इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि ये प्रॉब्लम आपके साथ क्यों आती है। इस प्रॉब्लम के आने के दोस्तों कई रीजन हो सकते हैं, जिनमें से दोस्तों एक तो रीजन ये हो सकता है, अगर आपने अपने फ़ोन के अंदर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर रखा है अपने लाइक्स या फॉलोवर्स को बढ़ाने के लिए, तो गाइज आपको सबसे पहले तो उनको अनइंस्टॉल कर देना होगा। और दूसरा दोस्तों ये भी हो सकता है, अगर आपने अपनी एप्लीकेशन का यूजर नेम और पासवर्ड किसी अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर रखा है, या फिर एक से ज़्यादा डिवाइस के अंदर आपने अपने instagram को लॉगिन कर रखा है, ये भी एक प्रॉब्लम हो सकती है। तो गाइज आपको इन चीज़ों का ध्यान रख लेना है। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं इसके सोल्यूशन की तरफ। तो गाइज यहाँ से अगर हम चेंज पासवर्ड पर क्लिक करते हैं, हमारे काफ़ी दोस्त करते भी होंगे, तो वहाँ पर जाने के बाद हमें इसका ओल्ड पासवर्ड डालना होता है, उसके बाद हम इसका पासवर्ड चेंज कर पाते हैं। लेकिन गाइज काफ़ी लोगों की ये प्रॉब्लम फेस होती है, उनको उनका ओल्ड पासवर्ड भी नहीं पता। दोस्तों बहुत बार ये भी देखा गया है, अगर वो अपना ओल्ड पासवर्ड डालने के बाद न्यू पासवर्ड क्रिएट कर भी लेते हैं, उसके बाद भी उनका पासवर्ड चेंज नहीं होता है, तो यहाँ से आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता है। जो इसका सही मेथड है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको यहाँ से बिल्कुल बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको एक बार अपने instagram पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है और यहाँ से इसको कर देना है अनइंस्टॉल। अनइंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपको अपने गूगल क्रोम को ओपन करना है और ऊपर सर्च बार दिखेगा, सर्च बार पर आपको टाइप कर देना है रीसेट instagram पासवर्ड। जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, रीसेट पासवर्ड। तो ऊपर वाली जो साइट है आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने इस तरह से एक इंटरफेस आ जाता है, आपको यहाँ से क्रोम सेलेक्ट करना है और उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये पेज आएगा। आपको यहाँ पर जो आपका यूजर नेम है उसको डाल देना है, या फिर आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल सकते हैं, ईमेल आईडी है तो आप उसको भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर दोस्तों अपना यूजर नेम डाल देता हूँ। यहाँ से दोस्तों हमने अपना यूजर नेम डाल दिया है, तो नीचे से हमें सेंड लॉगिन लिंक पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ से हमें I am not a robot पर क्लिक करना है। उसके बाद हमें यहाँ से कार सेलेक्ट करनी है, तो कार हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद वेरीफाई पर मैं क्लिक कर दूंगा। उसके बाद हमें नेक्स्ट पर टैप करना है।
जिसके बाद हमें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है कि यहाँ से एक लिंक सेंड कर दिया गया है हमारी मेल आईडी पर। अगर आपका मोबाइल नंबर कनेक्ट होगा तो मोबाइल नंबर पर यह लिंक आ जाएगा। तो हमें यहाँ से बैक आना है। उसके बाद दोस्तों हमें अपनी जो मेल आईडी है यहाँ पर चले जाना होगा। तो मेल आईडी को ओपन करते हैं और देखते हैं हमें कौन से वाला लिंक देखने को मिला है। देखिए दोस्तों, मेल आईडी को ओपन करते ही हमारे सामने ये वाला लिंक आ चुका है। तो मैं जैसे ही इसको ओपन करूँगा तो यहाँ पर हमें दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, log in as a Naveen Kumar और नीचे हमें देखने को मिलेगा रीसेट your password. जैसे ही मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो ही मेरे को रीडायरेक्ट करेगा कुछ एक इस तरह के पेज पर। यहाँ से दोस्तों मैं अपना नया पासवर्ड यहाँ से जनरेट कर सकता हूँ और यहाँ से अपने पासवर्ड को रीसेट कर दूंगा। और यहाँ से अपने पासवर्ड को रीसेट कर लेने के बाद दोस्तों मेरे को क्या करना है, गूगल क्रोम पर ही आ जाना है और यहाँ पर आने के बाद हमें बैक टू लॉगिन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन पर आ जाने के बाद दोस्तों हमें यहाँ पर अपना जो यूज़र नेम है वो डालने के बाद पासवर्ड डाल देना है और यहाँ से अपने instagram अकाउंट पर लॉगिन हो जाना है। यहाँ से लॉगिन कर लेने के बाद दोस्तों हमें फिर अपने प्ले स्टोर पर आना होगा और प्ले स्टोर पर आ जाने के बाद हम यहाँ से अपने एप्लीकेशन को दोबारा से इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर हमें टाइप करना है instagram और इसका जो लेटेस्ट वर्जन है उसको हमें यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस इस तरह की जो आपकी प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन हंड्रेड एंड वन परसेंट हो जाता है। तो आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जस्ट इतना ही बताना था। अगर दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो उम्मीद करूँगा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, इस वीडियो को लाइक करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।